Hey guys, welcome back to my channel So guys, इस channel पर मैं आपके साथ share करती हूँ Fashion, Style and Beauty के Relative Interesting Video So अगर अभी तक आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया तो please subscribe to my channel आज के वीडियो में हम share करने वाले हैं Slim Girls के लिए कुछ tips क्योंकि कुछ girls काफी ज़्यादा slim होती है कि उनको कई कपरे भी suit नहीं करते तो इस वीडियो में मैं आपके साथ share करूँगी total 8 इस tips जिसको यूज करके अगर आप बहुत ज़्यादा slim है तो भी ये बहुत अच्छे दिखेंगे तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो लगियां ज़्यादा तर suit पहनती है उनके लिए उनको किन चीजों का ज़्यादा तर ध्यान रखना है तो tips नमबर वन हमारा ये बताता है कि जब भी आप अपने लिए suit सिलवाते हो तो heavy वाला पतियाला सलवार stitch करवानी है क्योंकि heavy पतियाला में बहुत ज़्यादा प्लेट मिलती है उससे होता ये है कि आपके कपरों का जो volume है वो काफी ज़्यादा increase हो जाता है मैं ये बात 100% guarantee के साथ बोलती हूँ कि उसको पहन के आप बिलकुल भी पतले नहीं लगोगे इनफेक्ट आप पे बहुत अच्छे से सूट करेगी वो चीज इस tips में मेरा एक suggestion है कि please avoid fitting lengis because उसमें आप और ज़्यादा slim लगोगे हमारी second tips ये है कि आप अपने सलवार को replace कर सकते हैं सरारा में हाँ आप daily routine के लिए सलवार यूज़ कर सकते हैं अगर कोई party है या फिर function आपको attain करना है तो वहाँ पे आप सरारा को use कर सकते हो simple सरारा के अलावा आप try कर सकते हो layer वाले जो सरारे आते हैं वो अभी आप screen पे देख सकते हैं कि जो double layer वाला सरारा है अगर आप carry करते हो तो वो आपके body को in harness करके बताता है वो ज्यादा suit करेंगी बजाए full sleeve के क्योंकि sleeveless suit में क्या होता है कि आपके जो आमस होते हैं वो काफी अच्छे से highlight होते हैं लेकिन आप sleeveless नहीं पहनना चाहते हैं full sleeve बनवाना चाहते हैं तो इसके लिए पर एक काम किजीएगा आप net की sleeve बनवाएगा वो ज्यादा better option रहेगा आपके लिए हमारा अगला tips number उन लड़कियों के लिए जो लड़कियां burst area से काफी पतली होती है आप अपने suit के साथ suit वाली jacket का use कर सकते हो उससे क्या होता है कि double fabric का impact create होता है एक तो already आपकी suit का fabric होता है इन साथ में चेकर का fabric भी उसमें add होता है जाता है तो उससे क्या होता है कि एक environment आता है अगला tip पैंपलम टोप एंड कुर्टी के बारे में वेसे भी ये काफी ज़्यादा trendy है और अगर आप extra slim है तो आपके लिए best option रहेगी पैंपलम टोप जो होती है वो best area से काफी fitting वाली होती है तो वहां से आपको highlight हो जाएगा और नीचे की तरफ से flare होती है जिससे के volume आपका बर जाएगा तो पैंपलम कुर्ती slim लड़कियों को extra benefit देती है अगला tip यह है कि आपको अपने कपरे select करते time यह ध्यान रखना है कि आपके लिए light color के कपरे जादा अच्छे रहेंगे as compared to dark color क्योंकि light color काफी जादा reflective होते है जिससे कि body का जो volume होता है वो increase होके दीखता है अगर आप western कपरे पहनते हो तो भी तब भी आपको यह चीज़ का खास ध्यान रखना है कि जैसे कि इस screen पर देख सकते हो अगर आप carry करते हो black color के jeans को तो आप काफी ज़्यादा पतले नजर आते हो उसके opposite में अगर आप light color के jeans carry करते हो तो ज़्यादा अच्छे लगेगी क्योंकि वहाँ पर reflection create होता है tips number 7 हमारा तब अपला होता है जब आप लोग गुर्टी पहनते हो आपने देखा होगा कई लग्यों को के जब भी वो long गुर्टी पहनती है तो उसके साथ या तो वो दोरी का यूज़ करती है या फिर belt का यूज़ करती है क्योंकि इसा करने से आपका worst area का फिस highlight होता है और आप slim लगने की बज़ाई काफी stylist लगती है लेकिन जिस लग्यों का worst area काफी हेवी होता है वो ये tips को ना यूज़ करें अगर आप कोई festival या फिर function अटेंड करने वाली है तो आप यूज़ कर सकते हमारा tips number 8 चो slim लड़किया होती है उस पे flare वाली अनारकली बहुत अच्छी लगती है तो ये थे हमारे art dressing tips slim girl के लिए तो वीडियो की सा लगा comment में ज़रूर बताईएगा एन पसंद आए तो प्लीज लाइक करिएगा share करिएगा thank you for watching bye take care मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में interesting topic के साथ